So hello guys, welcome back to the channel. कैसे हो आप सब? बढ़िया। तो गाइस आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप groww एप्लीकेशन में अपने जो शेयर्स हैं उनको कैसे बाय कर सकते हो, आप उनको सेल कैसे कर सकते हो। जो प्रोसीजर मैं आपको बताऊंगा वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल बताऊंगा एंड इसके बाद आपको दूसरा कोई भी वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा। सो वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे पहले यहाँ पे आपको जो groww एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। अभी तक अगर आपने groww में अपना अकाउंट नहीं बनाया है तो लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके लिंक पे क्लिक करके groww में अपना अकाउंट बना सकते हैं। अगर आपको देखना है पूरा वीडियो की अकाउंट कैसे बनाना है तो उसका भी वीडियो लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वीडियो को देखकर आप बहुत आसानी से अपना groww में अकाउंट जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। अब अकाउंट जैसे ही बन जाएगा उसके बाद आप जैसे ही अपना groww एप्लीकेशन को क्लिक करोगे ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अब सबसे पहले हमें ये समझना है कि अगर आप स्टॉक को खरीदना चाहते हो तो आपको स्टॉक खोजना कैसे है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। अब मान लो अगर आपको पता है कि आपको कौन से स्टॉक को परचेस करना है तब तो चीजें बहुत ज्यादा सिंपल हो जाएंगी। मतलब आपको सिंपली इस वाले सेक्शन में क्लिक करना है और उसके बाद आपको अपने जो स्टॉक है उसका नाम टाइप करके स्टॉक को परचेस कर लेना है। कैसे वो तो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन मान लो अगर आपको नहीं पता है कि आपको कौन से स्टॉक में इन्वेस्ट करना है, आप चीजों को पहले एक्सप्लोर करना चाहते हो तो groww एप्लीकेशन में ये चीजों को बहुत ज्यादा सिंपल कर दिया गया है आपके लिए। सबसे पहला चीज यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको गेनर्स और लूजर्स का ऑप्शन नजर आएगा। तो गेनर्स में क्या है कि आज के दिन में कौन सा स्टॉक सबसे ज्यादा अच्छा चला है वो यहाँ पे आपको नजर आ जाएगा। तो फॉर एग्जांपल अगर आपको एशियन पेंट्स में अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो यहाँ पे आप एशियन पेंट्स में क्लिक करके आप बाय कर सकते हो। अगर आपको अपना टॉप लूजर्स चेक करना है कि आज सबसे ज्यादा कौन सा गिर गया है, जो कि और जो गिर गया है वो कल के दिन बढ़ने का चांस ज्यादा है, तो आप टॉप लूजर्स में भी जाकर के जो इन्वेस्टमेंट है वो कर सकते हो। तो फॉर एग्जाम्पल आज का जो टॉप लूजर्स है वो विप्रो है, कोल इंडिया है, टाटा पावर है। तो मान लो अगर आपको यहाँ पे टाटा पावर में इन्वेस्ट करना है तो टाटा पावर में क्लिक करके आप बाय कर सकते हो। बाय करने का पूरा प्रोसेस मैं आपको दिखाऊंगा, चिंता नहीं करना है। साथ ही यहाँ पे टॉप इंट्राडे कौन सा रहा है, मतलब आज के डे में कौन सा स्टॉक पे ज्यादा इंट्राडे लोग यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, मतलब ट्रेड कर रहे हैं, वो भी यहाँ पे आपको दिखने को मिलेगा। तो इनमें से भी अगर आप किसी में ट्रेड करना चाहते हो तो वो भी यहाँ पे आप कर सकते हो। तो मान लो अगर आपको पता है कि आपको कौन सा स्टॉक खरीदना है तो ये और भी आपके लिए सिंपल रहेगा। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे अब आपको अपने स्टॉक का नाम एंटर करना है। जैसे हमें खरीदना है शक्ति फाइनेंस, तो शक्ति फाइनेंस यहाँ पे अब आपको टाइप करना है, तो शक्ति फाइनेंस। एंड ये चीज, ये स्टॉक मैं अपने लिए खरीद रहा हूँ, कोई ऐसा रिकमेंडेशन नहीं है। आपको अगर खरीदना है तो आप अपने हिसाब से देख सकते हो। ये स्टॉक मैंने ऑलरेडी सेवेंटी रुपीज़ के अराउंड में ऑलरेडी खरीदा हुआ है। तो अगर आप आज इसका ट्रेड देखोगे तो इसका जो आज का मिनिमम लो था वो सेवेंटी फोर रुपीज़ टेन पैसा था और आज का जो इसका हाई गया है वो आपका एट्टी टू रुपीज़ टेन पैसे पे गया है। अभी ये अस्सी रुपये पे ट्रेड कर रहा है, तो मेरे को ये खरीदना है because मेरे को लगता है ये अब और भी आगे बढ़ेगा। तो अगर आपको इसको खरीदना है तो आपको यहाँ पे सिंपली यहाँ पे बाई का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, आपको यहाँ पे बाई पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज में सबसे पहला चीज जो आपसे पूछा जा रहा है कि आप इसको कौन से स्टॉक एक्सचेंज से परचेज करना चाहते हो, बीएसई में करना चाहते हो या फिर एनएसई में करना चाहते हो, तो जिसमें भी करना चाहो आप कर सकते हो, ऐसा कोई हार्ड डिफरेंस नहीं है। अब यहाँ पे आपको जो स्टॉक है उससे कितना क्वांटिटी लेना है वो यहाँ पे अब आपको टाइप करना है। तो हमें यहाँ पे इसका 100 शेयर खरीदना है, तो 100 यहाँ पे हम यहाँ पे टाइप कर देंगे। अब यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि, कि आप जो प्राइस चल रहा है उसी पे आप परचेस करना चाहते हो या फिर आप कोई फ्यूचर अमाउंट यहाँ पे प्रिडिक्ट करना चाहते हो कि जैसे अस्सी रुपए था ना, तो अगर आपको लगता है कि ये 79 जाने वाला है तो आप यहाँ पे 79 में क्लिक करके आप इसको बाई पे क्लिक कर सकते हो। तो अगर 79 पे आएगा तो ये ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा, लेकिन अगर 79 पे नहीं आता है तो आपको वो स्टॉक जो है वो नहीं मिलेगा। तो हमें इसको मार्केट में ही बाई करना है, तो इसको हम एट मार्केट ही रहने देंगे और यहाँ पे बाई का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, आप यहाँ पे हम सीधे बाई पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम बाई पे क्लिक करें हैं आप देख सकते हो हमारा जो बाय ऑर्डर है वो सक्सेसफुल हो चुका है। मैं एक बार आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ, ये रहा हमारा ये रहा हमारा शक्ति फाइनेंस जो कि बाय हो चुका है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमारे पास पहले से शेयर थे 19, अब यहाँ पे 119 शेयर हो चुके हैं, मतलब हमारा जो स्टॉक है वो परचेज हो चुका है। अब मान लो अगर आपको अपने स्टॉक को सेल करना है तो सेल करने का क्या प्रोसेस रहने वाला है, तो फॉर एग्जांपल चलो हम लोग शक्ति फाइनेंस ही यहाँ पे कंसिडर करते हैं। तो शक्ति फाइनेंस हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है और सेल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेल पे क्लिक करोगे वापस से आपका जो भी स्टॉक एक्सचेंज था वो सेलेक्ट कर लेना है, क्वांटिटी आपको इस वाले सेक्शन में एंटर कर लेना है, कितने प्राइस में आप इसको सेल करना चाहते हो। अगर आप मार्केट में करना चाहते हो तो आप यहाँ पे एट मार्केट पे करके आप सेल कर सकते हो। अगर आप अपने हिसाब से सेलेक्ट करना चाहते हो कि नहीं हमने 80 में खरीदा है, आज ये वापस 82 83 में जा सकता है, तो आप उसी हिसाब से यहाँ पे लिमिट करो 83 अगर डाल करके आप सेल पे क्लिक कर दोगे, आपका जो स्टॉक है वो सेल हो जाएगा। तो ग्रो में आपका जो सेल बाय करना हो या फिर सेल करना हो, दोनों ही प्रोसीजर जो है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। एंड I guess इस वीडियो के बाद आप भी इजीली ग्रो एप्लीकेशन में अपना जो शेयर्स है वो परचेज एंड सेल कर पाओगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।